नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है, मैं हूँ शेखादूरिया ब्रिटेन में मिले कोरोनावारस के नए स्ट्रेन ने दुनिया भर की चिंताएं बढ़ा दिया है भारत भी इससे लेकर अलर्ट हो गया है ब्रिटेन से 22 दिसंबर से 31 दिसंबर तक पहले ही फ्लाइट्स को बैंड कर दिया गया है वहीं एरपोर्ट पर RTPCR टेस्ट भी कराये जाने को कहा जा रहा है लेकिन दिल्ली की अरविंद केज्रिवाल ने बड़ा फैसला किया है कि वो पिछले दो हफ़तों में UK से दिल्ली आने वालों की घरों में जाकर COVID टेस्ट करेगी दिली के स्वास्ते मंत्री सतेंदर जैन ने बताया कि पिछले दो हफ़ते में जितने भी लोगों ने UK से दिल्ली लैंड किया है उन सब का घर घर जाकर करोना चेकप किया जाएगा केज्रिवल सरकार ने आज से इस पर काम करना भी शुरू कर दिया है दिली के स्वास्ते मंत्री सतेंदर जैन ने एनिटीवी से ए एक खास बात चीत में कहा कि मुख्यमंत्री जी ने केंडरी सरकार से निवेदन किया था कि UK से आ रही फ्लाइट्स पर प्रतिबंद लगाया जाए पहले शायद प्रतिबंद लगाने का विचार नहीं था लेकिन जब दिल्ली सरकार ने कहा तो ये पैसला लिया गया उन्होंने बताय कि जितने भी लोग पिछले दो हफ़ते में UK से दिल्ली आए हैं उन सब को घर घर जाकर चेक किया जाएगा सतिन जाय ने कहा कि पिछले 14 दिनों में 6-7000 लोग UK से दिल्ली एरपूर्ट पर उतरी हैं इन सभी लोगों का चेक अप किया जाएगा और सब को सलहा दी जाएगी कि कम से कम एक हफ़ते वो घर पर ही क्वारेंटीन रहें टेस्टिंग को लेकर सतिन्द्र जाय ने कहा कि जो अभी लोग आ रहे हैं उन सब का RT-PCR टेस्ट किया जा रहा है अभी तक जितने भी लोग बाहर से आ रहे थी वो अपने साथ कोविड टेस्ट की नेगेटिव रिपोर्ट लेकर आया करते थे उन्होंने कहा कि पिछली बार भी बाहर से आये लोगों की वज़े से दिल्ली को इस वारस का असर काफी छेलना पड़ा था सतिन जन ने कहा कि ये स्ट्रेंड कैसे डिटेक्ट होगा ये ICMR ही बता पाएगा अभी तक मिली जानकारी के मुताबिक ये स्ट्रेंड ज्यादा संक्रामक बताया गया है और ये तेजी से फैलता है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ